हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी को कवर करने वाले हैं, क्योंकि उससे रिलेटेड काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पर अपडेट आ रहा है। अब स्टॉक दो मार्केट अगर मैं बात करूं तो अठारह हज़ार सात सौ एक रुपये पर क्लोज हुआ है, ठीक है। मार्केट के अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करता हूं तो पहले गिरावट होती है, एक अच्छी रिकवरी होती है, रिजेक्शन बनाता है दोस्तों, प्रीवियस क्लोज था, फिर गिरावट होती है और फिर एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिलती है। लेकिन एक प्लस पॉइंट ये देखने को मिल रहा है कि बाजार दोस्तों अपने प्रीवियस क्लोज के ऊपर क्लोज हुआ है, तो काफ़ी बढ़िया ये मोमेंट है। अब दोस्तों इसी हफ्ते आरबीआई का एक मॉनेटरी पॉलिसी आने वाला है, तो वो मॉनेटरी पॉलिसी में क्या-क्या अपडेट आता है ये देखने वाली बात रहेगी, और आगे जैसे भी अपडेट आएंगे हम दोस्तों जरूर आप लोगों को कवर करेंगे। तो फटाफट से आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप चलते हैं और हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी का आज का परफॉर्मेंस देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो फर्स्ट वो हमारा जो स्टॉक है हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी, उसका आज का परफॉर्मेंस आधे परसेंट की गिरावट के साथ स्टॉक क्लोज हुआ है नौ सौ अस्सी रुपये पर। इसका प्रीवियस क्लोज था दोस्तों नौ सौ पिचासी रुपये सत्तर पैसे, ओपन होता है नौ सौ तिरानवे रुपये चालीस पैसे, हाई लगाता है नौ सौ पंचानवे रुपये, ठीक है, और लो लगाता है नौ सौ चौहत्तर रुपये। उसके साथ ही इसका जो बावन बिग का हाई है वो अभी काफ़ी दूर हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। और परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ पाँच दिन की, देखिए पाँच दिन में एक अच्छी खासी हमें तेज़ी देखने को मिली है। और दोस्तों ये जो मोमेंटम है काफ़ी बढ़िया हमें देखने को मिल रहा है लास्ट एक महीने से भी, क्योंकि हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी ने दोस्तों जो क्यू टू में अपना प्रदर्शन किया था वो बहुत शानदार था। अब देखिए रेवेन्यू भी बहुत अच्छा बढ़ा, नेट इनकम भी बहुत अच्छा बढ़ा, ईपीएस भी हमें बहुत अच्छा बढ़ते देखने को मिला। इसके साथ ही नेट प्रॉफिट मार्जिन की अगर मैं बात करता हूँ, जितनी आईटी कंपनियों में गिरावट आई थी नेट प्रॉफिट मार्जिन में, उससे बहुत कम दोस्तों इसमें हमें देखने को मिली थी हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी में। तो काफ़ी बढ़िया ये एक हमें अपडेट देखने को मिलता है हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। अब हम क्या, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं अक्टूबर मंथ में क्या हुआ था। अक्टूबर मंथ ने म्यूचुअल फंड ने काफ़ी अच्छी खरीदारी की थी, क्योंकि अभी नवंबर मंथ भी ख़त्म हो गया है, अभी अक्टूबर मंथ के ही डाटा रिलीज़ किया है म्यूचुअल फंड ने। तो यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि दोस्तों बारह ऐसे म्यूचुअल फंड की स्कीम थी जिन्होंने हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी के अंदर बहुत अच्छी खरीदारी की थी, और मात्र तीन ही ऐसे म्यूचुअल फंड के स्कीम थे जिन्होंने अपना जो पोजीशन है वो यहाँ से कट किया था। लेकिन खरीदार की जो संख्या है हमें बहुत अच्छी देखने को मिल रही। और हमारे लिए दोस्तों देखिए क्यू टू का नंबर भी इसने बहुत अच्छा शो किया। उसके साथ ही अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों कि ये जो खरीदारी हमें म्यूचुअल फंड की देखने को मिल रही है अक्टूबर मंथ में, ये भी काफ़ी बढ़िया हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। इसी प्रकार से यार दोस्तों हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी का अगर हम फंडामेंटल कंडीशन भी देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं happiest mind technology. Happiest mind technology बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करती है मार्केट में, ठीक है। अब देखिए ये कंपनी चौदह हज़ार तीन सौ निन्यानवे करोड़ की देखने को मिलती है, अड़सठ दशमलव पाँच का पीई अर्निंग रेशियो है, इकतीस दशमलव दो का रिटर्न ऑन एम्प्लॉय है, तीस दशमलव छः का रिटर्न ऑन इक्विटी है, फेस वैल्यू दो रुपये का है और डिविडेंड यील्ड भी काफ़ी बढ़िया है। उसके साथ ही दोस्तों अगर डीएमए टेस्टिंग की मैं बात करता हूँ, पचास दिन का मूविंग एवरेज है, दो सौ दिन का मूविंग एवरेज है। तो स्टॉक अभी दोस्तों क्या कर रहा है, हज़ार रुपये के नीचे ट्रेड कर रहा है, मतलब पचास दिन के भी मूविंग एवरेज के नीचे और करीबन दोस्तों दो सौ दिन के मूविंग एवरेज के भी नीचे। उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर एक्सपेक्टेशन कंपनी खुद करके बैठा था, मेरे क्यू टू के नंबर अच्छे आएंगे, क्यू थ्री के नंबर अच्छे आएंगे। क्यू टू का तो अब एक अच्छा आ गया है, क्यू थ्री का कैसा आता है दोस्तों वो देखने वाली बात है। लास्ट पाँच साल की अगर मैं बात करता हूँ, एक सौ बारह परसेंट की सी ए जी आर की ग्रोथ है, एक सौ पाँच परसेंट की, ठीक है, हल्की पतली नहीं, एक सौ पाँच परसेंट की। उसके साथ ही कंपैरिजन में अगर देखें तो बहुत नीचे इसका नंबर लगता है, लेकिन दोस्तों जो क्यू टू का नंबर इसने दिखाया था ना, इन सभी कंपनियों से धमाकेदार दिखाया था। क्वार्टरली परफॉर्मेंस की मैं बात करता हूँ, देखिए तीन सौ अड़तीस करोड़ की सेल्स जो क्यू वन क्यू बेसिस पे भी इंक्रीज हुई, उसके साथ ही दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी इंक्रीज हुई। वहीं पर अगर मैं बात करता हूं दोस्तों नेट प्रॉफिट की, नेट प्रॉफिट बहुत शानदार हमें देखने को मिला था ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी और क्यू वन क्यू बेसिस पे भी, लेकिन थोड़ा सा जो मार्जिन का इशू आया था, ठीक है, उसके कारण थोड़ा सा जो प्रॉफिट है वो कम आया, नहीं तो यहाँ पर सत्तर करोड़ से ऊपर हमें प्रॉफिट देखने को मिल सकता था। अब देखिए सालाना तौर का अगर मैं आपको परफॉर्मेंस दिखाता हूँ, आठ करोड़ की हमें सेल्स देखने को मिली थी मात्र दो हज़ार बारह में, लेकिन आज वही दो हज़ार बाईस मतलब दस साल के अंदर अंदर एक हज़ार चौंतीस करोड़ के आसपास चले गई है, ठीक है। उसके साथ ही अगर मैं बात करता हूँ तो पहले कंपनी दोस्तों तीन से चार साल लॉस खाया, ठीक है, उसके साथ आज कंपनी प्रॉफिट निकाल रही है एक सौ छियासी करोड़ का एक साल के अंदर अंदर, क्योंकि कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है उनतीस परसेंट की तेज़ी से हो रहा है, सेल्स का जो ग्रोथ है छत्तीस परसेंट की तेज़ी से हो रहा है, ठीक है। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो प्रमोटर्स है एक अच्छा खासा स्टेक लेके बैठे हैं। अब फॉरेन इन्वेस्टर ने से यहाँ से स्टेक घटाया है, लेकिन डोमेस्टिक ने यहाँ पर इंक्रीज़ किया है, ठीक है। डोमेस्टिक इन्वेस्टर ने काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ से खरीदारी की है, तो हमारे लिए ये काफ़ी बढ़िया एक अपडेट देखने को मिल रहा है। अब देखिए हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी दोस्तों किसकी कंपनी है, जो अशोक सुट्टा जी है, ठीक है, ये काफ़ी बड़े आदमी देखने को मिलते हैं। इन्होंने इस कंपनी को दो हज़ार ग्यारह में बनाया और स्टॉक मार्केट में लाके खड़ा कर दिया। अब माइंडट्री के अंदर, ठीक है, जो मर्ज होके एल एन टी के अंदर चले गई है, उस कंपनी के अंदर अशोक सुट्टा जी दोस्तों चेयरमैन और एमडी रह चुके हैं, ठीक है। उसके साथ ही उन्होंने माइंडट्री को छोड़ने के बाद विप्रो को ज्वाइन किया और विप्रो में दोस्तों लगभग पंद्रह साल काम किया।
ठीक है, इतना बड़ा एक्सपीरियंस लेने के बाद उन्होंने अपनी एक मजबूत कंडीशन में दोस्तों हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी कंपनी चालू की और इन बड़ी कंपनियों के सामने दोस्तों क्या किया, उसको लाकर खड़ा कर दिया। ठीक है, शुरू के कुछ साल इनके लिए काफ़ी चैलेंजिंग थे, लेकिन दोस्तों अब आप देख सकते हैं ये कंपनी कितनी शानदार बन चुकी है। ठीक है, तो हमें ज़रूर दोस्तों इस कंपनी को अपनी फोकस में रखना चाहिए और जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इसको अपने पोर्टफोलियो में भी जगह देना चाहिए। अब इसका हम टेक्निकल पॉइंट नोट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी का चार्ट ओपन किया है और डेली कैंडल लगाया है। अब देखिए हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी की अगर मैं बात करता हूँ तो ये जो हज़ार रुपये का लेवल है ना, ये बहुत इंटरेस्टिंग लेवल है। स्टॉक बहुत दिन से दोस्तों क्या कर रहा है, इस हज़ार रुपये के लेवल को सपोर्ट बना के, रिजेक्शन बना के वहीं पर काम कर रहा है। ठीक है, वहीं पर काम कर रहा है। अगस्त से मैं बात करता हूँ, पहले भी यहाँ पर रिजेक्शन बनाया, नीचे था। ठीक है, लेकिन ये ऊपर जा रहा है, लेकिन इसको दोस्तों ऊपर जाने में सपोर्ट नहीं मिल रहा। ठीक है, अब अगर ये 1000 के ऊपर जाता है तो इसको मार्केट का भी सपोर्ट मिलेगा, क्योंकि मार्केट भी एक कंफर्टेबल जोन में आ चुका है। और 1200 से ऊपर जैसे ही ये निकलेगा ये 100% कंफर्टेबल जोन में चले जाएगा। मतलब आप बोल सकते हैं कि 1200 का लेवल एक बहुत ही बढ़िया लेवल है, 1000 का लेवल जो है वो भी बहुत बढ़िया है, और उसके बाद जो 800 का लेवल है वो भी एक हमें सपोर्ट लेवल देखने को मिलता है। तो अगर आपको यहाँ पर मिल रहा है स्टॉक या यहाँ पर मिल रहा है, आप बढ़िया तरीके से दोस्तों इसमें खरीदारी करके चल सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए ये जो कंसोलिडेट जो मूवमेंट है, ठीक है, वो जैसे ही ब्रेक होता है, ब्रेकआउट मिलता है तो बहुत बड़ा मिलता है, ब्रेकडाउन मिलता है तो बहुत बड़ा मिलता है। ठीक है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा याद रखिएगा और माइंड में भी लेके चलिएगा कि हमें अगर एक सही जगह इन्वेस्टमेंट करना है, ठीक है, तो हमें ऐसी जगह इन्वेस्टमेंट करना रहेगा दोस्तों जहाँ से मोमेंटम हमें मिले। अब यहाँ पर आप पकड़ोगे और स्टॉक अगर नीचे आ गया तो आप परेशान हो जाओगे। पकड़ने का मौका अभी आप लोगों के पास, अगर यहाँ पर पकड़ा और यहाँ पर जाओगे तो यहाँ प्रॉफिट भी बुक कर सकते हो। ठीक है, इसीलिए दोस्तों मैं आप लोगों के सामने हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी का टेक्निकल एनालिसिस बता रहा हूँ। ठीक है, तो 1200 का लेवल भी नोट करके चलेगा, 1000 का भी कर चलेगा और 800 का भी चलेगा। ये 1200 के नीचे नीचे है ना, जब तक आप बढ़िया खरीदारी कर सकते हो हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी में। तो ये था आप लोगों के लिए एक धमाकेदार अपडेट। तो आप इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि और भी इसी प्रकार के बेहतरीन वीडियो मैं आप लोगों तक लाने वाला हूँ। तो थैंक यू दोस्तों।